Hello all and welcome back again. CSAT के डिस्कशन में इस सेशन में हम लोग बात करेंगे कॉम्प्रिहेंशन से रिलेटेड जो Questions आ रखे हैं। सुविधा के लिए हम लोगों ने 2022 के ही जो लास्ट ईयर का ही पेपर है उसी को हम लोगों ने लिया है और Questions को ही एक बार डिस्कस करेंगे। इस क्वेश्चन को डिस्कस करने के दौरान में हम ये देखेंगे कि क्वेश्चन करना कैसे होता है और दूसरी चीज़ अटेम्प्ट किस समय करना चाहिए हमें। तो सबसे पहले तो यही बात कर लेते हैं कि जो कॉम्प्रिहेंशन का पेपर है वो कब करना चाहिए और इसमें लैंग्वेज की कितनी इंपॉर्टेंस है। आप सभी लोगों को पता है कि जो CSAT का पेपर होता है, CSAT के पेपर में बेसिकली दो इंपॉर्टेंट सेक्शन होते हैं। एक सेक्शन होता है जो हमारा कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड सेक्शन होती है, तो this is comprehension based section. दूसरी होती है जहां पर आपके पास में मैथ्स होती है, रीजनिंग होती है, एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सारी चीज़ें मेनली होती हैं। अब देखिए, ना तो आप कॉम्प्रिहेंशन को स्किप कर सकते हैं और ना ही मैथ्स को स्किप कर सकते हैं। हालांकि इसमें लाना आपको 33 ही परसेंट है, लेकिन कहीं ना कहीं इन दोनों का ही अपने आप में वेटेज इंपॉर्टेंट है और दोनों को ही आपको इक्वली अटेम्प्ट करना चाहिए, दोनों को ही इक्वली इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। तो मैथ के कुछ सेक्शंस तो हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, कुछ रीजनिंग के सेक्शंस डिस्कस किए हैं। इस समय हम लोग बातें करेंगे जो कॉम्प्रिहेंशन की कहानी है, तो इसको हटा करके कॉम्प्रिहेंशन की ही कहानी के बारे में ज़रा डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर यह आती है कि आखिर में ये जो कॉम्प्रिहेंशन है उसमें लैंग्वेज का कितना रोल है। लैंग्वेज में अब यहाँ पर देखिए आपको दो लैंग्वेज में मिलती है, एक आपका इंग्लिश होता है और दूसरी होती है हिंदी वर्जन। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इंग्लिश वालों को इंग्लिश आसान लग सकती है, हिंदी वालों को हिंदी आसान लग सकती है। डिपेंड ये करता है कि आपका कितना कमांड है आपके लैंग्वेज के ऊपर में। यहाँ पर दो बातें आपको ध्यान रखनी होती है, लैंग्वेज आपकी चाहे जैसी भी है, हालांकि कोशिश यही करनी चाहिए कि आप दोनों भाषा में पढ़िए, इंग्लिश में भी पढ़िए और साथ ही साथ में हिंदी में भी पढ़िए। कहने का मतलब यह है कि आपका आसानी से जो आंसर निकलेगा वो इंग्लिश में निकलेगा, लेकिन इन केस अगर वोकेबलरी बहुत टफ यूज़ की गई है, सपोज लैंग्वेज बहुत टफ यूज़ किया गया है, then you can use, uh, Hindi version also. लेकिन डिपेंड कर जाता है यही कि आप कितना टाइम डिवोट कर रहे हैं। CSAT के पेपर में नॉर्मली आप कोशिश यही किया करिए कि एक घंटे के आसपास आप अपने कॉम्प्रिहेंशन को दीजिए और बचा हुआ जो आपका एक घंटा पैंतालीस मिनट है, या कह लीजिए कि ठीक है एक घंटे पैंतालीस मिनट के ही आसपास ले लीजिए, क्योंकि पंद्रह मिनट तो इधर उधर में चला ही जाता है। या आप अपने मैथ्स वाले सेक्शन को देखिए। कारण इसका यह है कि जो मैथ्स वाले आंसर्स होते हैं दे आर एक्यूरेट, ये आपको पता है कि इसमें क्या आंसर आएगा, वो एक्यूरेट होते हैं। कॉम्प्रिहेंशन में कई बार आप करके तो आते हैं, लेकिन इसमें ऐसी कोई एक्यूरेसी नहीं होती है, कहीं ना कहीं यहाँ पर एक डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी रहती ही रहती है।
तो इसी वजह से आप कोशिश यही करिए कि मैथ्स के क्वेश्चन को ज़्यादा अटेम्प्ट करिए, लेकिन वहीं अगर कॉम्प्रिहेंशन भी है तो कुछ कॉम्प्रिहेंशन के भी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने ही पड़ेंगे। खैर, ये ऐसी स्ट्रैटेजी है जो नॉर्मली सभी लोगों को फॉलो करनी चाहिए। केवल अगर आप कॉम्प्रिहेंशन पर बेस्ड चले जाते हैं तो कहीं ना कहीं एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी exam में रहेगी। तो यहाँ पर अब लैंग्वेज का कितना इंपॉर्टेंस है? इंपॉर्टेंस यही है कि अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज पर थोड़ी सी अच्छी कमांड है तो आप बहुत आराम से चीज़ों को कर ले जाएंगे। हिंदी में बस ये होता है कि शब्द कुछ ज़्यादा ही टफ रहते हैं, इंग्लिश में रिलेटिवली पेपर आसान रहता है कॉम्प्रिहेंशन का। लेकिन बस यही है कि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो इंग्लिश में आसान लिखे होते हैं, कुछ क्वेश्चन होते हैं जो आपको हिंदी में आसान होते हैं। तो बस आप दोनों को ही, दोनों भाषा का इस्तेमाल करिए और दोनों को ही पढ़िए। जहां पर नहीं समझ में आया वहां पर, लेकिन कोशिश यही करिए कि आप इंग्लिश में ही पेपर को अटेम्प्ट करिए। अब यहां पर करना कैसे है, how to attempt the paper या how to attempt the comprehension questions. How to attempt में देखिए, एक तो तरीका यही होता है, यहां पर जो आपसे क्वालिटी मांगी जाती है वो है रिटेंशन पावर। रिटेंशन पावर यानी कि आप पढ़ करके कितना आपके दिमाग में चीज़ें बैठ रही हैं, कितने देर तक बैठ रही हैं। इसको करने का एक तो तरीका ये हो सकता है कि आप पहले जो कॉम्प्रिहेंशन दिया गया है उस कॉम्प्रिहेंशन को अच्छे से पढ़िए, कॉम्प्रिहेंशन को अच्छे से पढ़िए और फिर उसके बाद से क्वेश्चंस पे आइए और फिर क्वेश्चंस के आंसर करना शुरू करिए। लेकिन देखिए, इस तरीके में ये आइडियल तरीका हो जाता है और इसमें कहीं ना कहीं आपका जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा लग जाता है। करना क्या चाहिए तब? करना यहाँ पर ये होता है कि आप पहले ही क्वेश्चंस को रीड कर लीजिए, क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया है रीड कर लीजिए। क्वेश्चन के जो कीवर्ड्स हैं, अब जरा यहां से आप ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन जब आपने रीड किया तो क्वेश्चन में आपने कीवर्ड छांट लेने हैं कि कीवर्ड क्या पूछा गया है। अब आप कीवर्ड जब पू-, पढ़ लिए हैं तो अब आप कॉम्प्रिहेंशन पर आइए, जहां जहां पर आपको वो कीवर्ड दिखे वहां वहां पर अंडरलाइन मार्क करते जाइए और फिर उसके बाद से क्वेश्चन पढ़िए, उस वर्ड पे जाइए और देखिए कि आखिर में क्या चीज़ें लिंक बन पा रही हैं और फिर अल्टीमेटली अपने आंसर को वहां से निकाल लीजिए कि आपका आंसर क्या-क्या हो सकता है। तो स्ट्रैटेजी बड़ी ही सिंपल है। आप यहां पर बस पहले क्वेश्चन पढ़ करके कीवर्ड छांटिए, फिर अपने कॉम्प्रिहेंशन वाले पार्ट पे आइए और फिर क्वेश्चन का आंसर ढूंढ करके वहां पर आंसर लगा लीजिए। ऐसा पहले के टाइम पर होता था कि आपको सीधे तौर पे आपके आंसर वही स्टेटमेंट में लिखा होता था और बस आपको पढ़ करके आंसर मार्क कर देना होता था। लेकिन अब कॉम्प्रिहेंशन रिलेटिवली टफ आ रहे हैं। अब जो क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं they are basically, uh, philosophical based questions. तो कहीं ना कहीं आपको पूरे कॉम्प्रिहेंशन को रीड करना पड़ेगा, उसको आपको डेसिफर करना पड़ेगा, तब जा करके केवल अपने आंसर को आप निकाल सकेंगे। ये तो वो बातें हो गई जो आपको करना चाहिए। तो चलिए फिर जरा क्वेश्चन में इसी स्ट्रैटेजी को अपना करके कुछ आंसर्स निकालना शुरू करते हैं। स्ट्रैटेजी समझ में आ गई? एक बार फिर से बोल दूं, सबसे पहले आप क्वेश्चन का क्वेश्चन रीड करेंगे, कीवर्ड छाटेंगे क्वेश्चन में और उस कीवर्ड को आप चुनना शुरू कर देंगे जो आपके कॉम्प्रिहेंशन में दिया गया है। नाउ अब यहां पर देखिए पहला ही क्वेश्चन दिया गया है, direction for the following three item.
यहाँ पर बोला गया है read the two passage and answer the item that follows the passage. Your answer to these item should be based on the passage only. केवल आपका यहाँ पर देखिए पैसेज ओनली से आंसर निकाल करके लेके आना है, ऐसा नहीं है कि आप अपने मन से कहीं पर पढ़ रखें और अपने मन से आप आंसर को छांटेंगे, नहीं। आंसर केवल वही करेक्ट माना जाएगा जो पैसेज में दिया गया है या पैसेज की इंफॉर्मेशन से आप डिराइव कर सकते हैं। अब यहाँ पर पैसेज दिया गया, मैं पैसेज को बिल्कुल नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं पहले आ जा रहा हूँ क्वेश्चन पे। यहाँ पर देखिए दो क्वेश्चन दिया गया है इस पैसेज नंबर वन से। क्वेश्चन ये बोला गया है अनसस्टेनेबिलिटी ये कीवर्ड है, मैंने अंडरलाइन कर लिया कि unsustainability in production pattern, production pattern भी एक कीवर्ड है, मैंने अंडरलाइन कर दिया। अब यहाँ पर दो चीज़ें लिखी गई है, अब मैं तुरंत आ जाऊंगा अनसर्टेनिटी और प्रोडक्शन पैटर्न को लेकर के। अब ये मैंने क्वेश्चन मार्क कर लिया। दूसरा क्वेश्चन बोला गया है डेवलप्ड कंट्री और can support developing country transition in sustainable human development. तो यहाँ पर कीवर्ड बन गया डेवलप्ड, डेवलपिंग और सस्टेनेबल ह्यूमन डेवलपमेंट। अब आइए जरा फटाफट जरा सा हम लोग पैसेज पर आ जाते हैं। सो पैसेज बोलता है the main the main threat to maintain progress in human development, देखिए हमारा कीवर्ड है सस्टेनेबल ह्यूमन डेवलपमेंट यहां बोला गया था, तो ह्यूमन डेवलपमेंट हमारा कीवर्ड बन गया। Comes from increasingly evident unsustainability आ गया कीवर्ड। अगेन देखिए यहां पर कीवर्ड था this is unsustainability, unsustainability of production and consumption pattern. तो मेरा प्रोडक्शन पैटर्न ये क्वेश्चन में पूछा गया है, जो कि ये कीवर्ड है, देखिए ये हमारा प्रोडक्शन पैटर्न है। तो प्रोडक्शन पैटर्न में हम लोगों को यहां पर देखने को मिल गया। So current production pattern, current production, तो प्रोडक्शन अगेन आ गया। Models rely heavily on fossil fuel, तो ये बन गया हैवी फ्यूल पर dependent. We now know that this is unsustainable, again आ गया because the resources are finite, ये फिर से आपका एक कीवर्ड बन गया। The close link between economic growth and greenhouse gas emission need to be served for human development, फिर से आ गया कीवर्ड हमारा। टू बिकम ट्रूली सस्टेनेबल, फिर से हमारा कीवर्ड आ गया। सम डेवलप्ड कंट्री हमारा कीवर्ड आ गया। Have begun to alleviate the worst effect by expanding recycling and investing in public transport and infrastructure. ये कुछ शायद तरीका बता रहे हैं कि डेवलप्ड कंट्री डेवलपिंग को कैसे हेल्प कर रहे हैं। But most developing country are hampered by high cost and low availability of clean energy resource. ठीक है, again developed countries need to support developing country transition to sustainable human development. ये पूरा ही जो स्टेटमेंट है अपने आप में कीवर्ड से भरा हुआ है। अब मैंने यहाँ पर ये सारे कीवर्ड्स मैंने हाईलाइट करके रखे हुए हैं। अब मैं यहाँ पर क्वेश्चन पढ़ूंगा, क्वेश्चन वापस से पढ़ना है तो स्टेप नंबर वन क्या था? स्टेप नंबर वन पढ़ना था आपको क्वेश्चन रीड करनी है, तो क्वेश्चन रीड करनी है और identify the keyword, this is identify the keyword. अब मैंने कीवर्ड आइडेंटिफाई कर लिया।
स्टेप नंबर टू में आपको क्या करना है, स्टेप नंबर टू में आपको आना है अपने पैसेज पर। तो दिस इज पैसेज पर अपने आ जाना है और पैसेज पर आ करके आपको उस कीवर्ड को हाईलाइट कर देना है। तो हाईलाइट द कीवर्ड, ठीक है, कीवर्ड हाईलाइट, ठीक है। और अब स्टेप नंबर थ्री पे आ जाना है। स्टेप नंबर थ्री पे वापस से क्वेश्चन को रीड करिए, read the question again and find the solution. तो स्टेप नंबर थ्री के हिसाब से आप देखिए sustainable in production pattern is due to which of the following. अब हमें यहां पर देखना है प्रोडक्शन पैटर्न में जो अनसस्टेनेबिलिटी है वो किस किस कारणों की वजह से है। प्रोडक्शन पैटर्न और कंजम्पशन पैटर्न हमारा यहां पर दे रखा है, ये प्रोडक्शन पैटर्न और कंजम्पशन पैटर्न। अब ये जो हमारा प्रोडक्शन पैटर्न है वो किस किस चीज़ पर डिपेंडेंट है, वो है हेविली ऑन फॉसिल फ्यूल, साथ में अनसस्टेनेबल इसलिए है क्योंकि रिसोर्सेज फाइनाइट हैं। तो ये दो हमें पता चल गया कि यहाँ पर, अ, अनसस्टेनेबिलिटी ऑफ प्रोडक्शन पैटर्न का क्या कारण है। तो यहाँ पर देखिए पहला कारण दिया है heavy dependence on fossil fuel, ये हमारा पहला वाला स्टेटमेंट हो गया, पहला वाला लाइट हो गया। दूसरा हो गया लिमिटेड अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज, ये हमारा दूसरा वाला पॉइंट हो गया। क्या इन दोनों के अलावा कुछ और बोला है क्या? नहीं। तो हमारा तीसरा वाला ऑप्शन यहाँ पर थर्ड होना नहीं चाहिए, तो आंसर में यहाँ पर हो जाना चाहिए वन एंड टू ओनली। तो आंसर इसका हो जाएगा ओनली एंड ओनली ए। क्या बात समझ में आई? इसी तरीके से दूसरा स्टेटमेंट पढ़िए। दूसरा क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है कि developed country can support developing country transition to sustainable human development by. अब डेवलप्ड कंट्री डेवलपिंग को कैसे हेल्प कर रही है? हमारा ऊपर तो पता चल गया कि का-, कैसे हमारा प्रोडक्शन पैटर्न अनसस्टेनेबल है। नीचे में आ रहा है यहाँ पर देखिए human development to become sustainable. अब यहाँ पर देखिए सम डेवलप्ड कंट्रीज, यहाँ पर डेवलप्ड कंट्री की बातें शुरू हो गई हैं। ये एक्सपेंड कर रहा है recycling and investing in public transport and infrastructure. ये डेवलप्ड कंट्री डेवलपिंग कंट्री की हेल्प करने के लिए कर रहे हैं। लेकिन इसके अलावा बोला जा रहा है but most developing countries are hampered by, ये किस कारणों से परेशान हो रहे हैं डेवलपिंग कंट्री, या हाई कॉस्ट एंड अनअवेलेबिलिटी या low availability of clean energy source के कारण से परेशान हो रहे हैं। तो अगर इन सारी चीज़ों में अगर डेवलप्ड कंट्री हेल्प कर दे डेवलपिंग की तो हमारा काम हो जाएगा। अब यहाँ पर जरा खोजना शुरू करिए। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है making clean energy resources available at low cost, बात सही भी है। देखिए यहाँ पर बोला गया है कि जो हमारी एनर्जी रिसोर्स है, जो क्लीन एनर्जी रिसोर्स है, वो हमारी हाई कॉस्ट है, तो अगर इसको हम लो कॉस्ट पे अवेलेबल करा दें तो ये आसान हो जाएगा डेवलपिंग कंट्री के लिए, तो सही स्टेटमेंट बन गया। दूसरा स्टेटमेंट बोला जा रहा है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट को हेल्प करे, मतलब कि इन्वेस्ट करे। लोन देने का मतलब क्या है, एक तरीके का लोन मतलब क्या होता है, लोन का मतलब होता है इन्वेस्टमेंट। तो यहां पर बोला जा रहा है providing loans for improving their public transport at nominal cost, और यहीं पर लिखा हुआ है investing in public transport and infrastructure, तो बात तो ये भी सही हो गई। तीसरा स्टेटमेंट बोल रहा है encouraging them to change their production and consumption pattern, और ये भी बात यहां पर सही हो जा रही है कि इनको इनकरेज किया जाए कि हाँ हमें और सही तरीका लेकर के आना चाहिए हमें और आ, मतलब आ, सही सस्टेनेबल तरीके लेकर के आने चाहिए। तो ये भी स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। और इनफैक्ट ये बात शुरू में ही बोली गई है कि unsustainability of production and consumption pattern need to be changed, ये चीज़ जो होती है वो सही करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हो गई। यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा D, one, two and three all are correct. समझ आ गया? तो this is the step to solve any comprehension. किसी भी कॉम्प्रीहेंशन को सॉल्व करने के लिए यही आपका तरीका होना चाहिए। आराम से आप चीज़ों को ले जाएंगे। इन सब के साथ साथ क्या आपको और चाहिए? रिटेंशन चाहिए, मतलब कि आप दिमाग में आराम से चीज़ों को बिठा सके। और उन सबसे, इन सबसे सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है पेशेंस। पेशेंस, शांति रखिए। जब आप शांत रहेंगे दिमाग में एकदम किसी तरीके का कोई टेंशन नहीं रहेगा, कोई हसलप नहीं होगी, तो आराम से आप चीज़ों को कर ले जाएंगे। You can easily solve these questions, बहुत ही आराम से आप चीज़ों को कर सकते हैं। पैसेज नंबर टू पे जरा आते हैं। पैसेज नंबर टू मुझे पढ़ना नहीं है, पहले क्या करना है, स्टेप नंबर वन बोलता है कि पहले क्वेश्चन को रीड करना है एंड आइडेंटिफाई द कीवर्ड्स। तो मैं चलता हूँ फटाफट क्वेश्चन को पढ़ना शुरू करता हूँ। यहाँ पर देखेंगे तो क्वेश्चन एक ही दिया गया है, कोई बात नहीं, दो ही नंबर मुझे मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन है जरा उसको देखिए। यहाँ पर जरा क्वेश्चन दो नहीं, two point six six I guess होता है ना एक पेपर, एक number. Out of eighty question, eighty questions होते हैं, एटी क्वेश्चन के आपके दो सौ मार्क्स हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल एक क्वेश्चन का कितना मार्क हो गया, तो टू हंड्रेड अपॉन एट्टी हो गया, तो ये करीब करीब बन गया टू पॉइंट, ठीक है, आठ छः अड़तालीस, सिक्स सिक्स हो गया। यस बिल्कुल, एक क्वेश्चन का मार्किंग जो है two point six six marking बन रहा है। चलिए खैर कोई बात नहीं, यहां पर जरा क्वेश्चन पढ़िए। According to the passage given, deforestation and denudation will ultimately lead, lead to which of the following. Keyword हमें पता चला डिफॉरेस्टेशन और डेन्यूडेशन के बारे में कुछ बातें की जा रही हैं। अब जरा देखिए पैसेज पढ़ना शुरू करते हैं। पैसेज में देखिए क्या बोला जा रहा है। Unless the forces and tendencies which are responsible for destroying the country's environment are checked in the near future and afforestation of denuded area is taken up on a massive scale. अभी तक मुझे कोई भी कीवर्ड नहीं मिला है। The harshness of the climatic condition and soil erosion by wind and water will increase to such an extent that agriculture, which is the mainstay of our people, will gradually become impossible. The desert condition of the world and our own desert areas in Rajasthan are a grim reminder of the consumption of large scale deforestation. ठीक है, pockets of desert like landscape are now appearing in the other part of the country including Sutlej Ganga plain and the Deccan Plateau.
Where only a few decades back there used to be lush green forest with a perennial stream and springs, there is only brown earth bare of vegetation without any water in the stream and string except in the rainy days. अब यहाँ पर मुझे डेन्यूडेशन और, अ, जो हमारा डिफॉरेस्टेशन है इन्हीं दोनों को देखना है और साथ में हमें बताना है कि आखिर में denudation in will ultimately lead to which of the following, आखिर में इन दोनों का रिजल्ट क्या निकल करके आएगा। तो हमें रिजल्ट के बारे में यहाँ पर देखना है कि क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। वापस से मैं अपने कीवर्ड्स की ओर में जाऊंगा। ये हो गया सॉइल इरोजन। सॉइल इरोजन का मतलब होता है डेन्यूडेशन। अब यहाँ पर जरा वापस से देखिए कि अगर हम फोर्सेज और tendencies which are responsible for destroying the country's environment are checked in the near future, afforestation of denuded area is taken up on a massive scale, harshness of climatic ये वाली जो चीज़ है will increase to such an extent that agriculture which is the mainstay of our people will gradu-, will gradually become impossible. यानी अगर सॉइल इरोजन किया जाएगा तो आने वाले टाइम में जो एग्रीकल्चर है विल ग्रेजुअली बिकम इम्पॉसिबल, ये इम्पॉसिबल हो जाएगी। चलिए ठीक है, आगे क्या है, desert condition of the world and our desert area in Rajasthan on a grim reminder of consequence of large scale. यानी एक तरीके से अगर देखा जाए कि डेजर्टिफिकेशन लगातार बढ़ते जाएगा तो एक तो क्या हुआ, एग्रीकल्चर हमारी पॉसिबल नहीं होने पाएगी और डेजर्टिफिकेशन लगातार बढ़ते जा रहा है। Pockets of desert like landscape are now appearing in other part of the country including, ये जो हमारे सतलज गंगा प्लेन वाले भी हैं यहाँ पर भी हमारा डेजर्टिफिकेशन फैलते जा रहा है या फैलते जाएगा आगे जा करके। Where only a few decade back used to there lush green forest with perennial stream and spring, there is only brown earth. अब यहाँ पर और क्या हो सकती है, brown earth bare of vegetation without any water in the stream and spring except in the rainy days, यह हमें देखने को मिल सकता है। तो अब यहाँ पर देखिए डिप्लीशन ऑफ सॉइल रिसोर्स, अगर मान लेते हैं कि हमारा डेन्यूडेशन और डिफॉरेस्टेशन अगर हो जाता है तो क्या हमारा डिप्लीशन ऑफ सॉइल रिसोर्स हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। जब हमारा डेजर्टिफिकेशन लगातार फैलते जाएगा तो यहाँ पर जो हमारे रिसोर्सेज वगैरह हैं ये सब भी निकल जाएंगे। इनफैक्ट सॉइल इरोजन खुद अपने आप में ये बात खुद बता रहा है कि जो सॉइल की ग्रेजुअली इम्पॉसिबल होते जाएगी और जितने भी यहाँ पर हमें रिसोर्सेज मिल रहे होंगे वो सब यहाँ से निकलते जाएंगे, ये सब हमारा ख़त्म होते जाएगा। दूसरा पार्ट बोलता है कि shortage of land for the common man. Shortage of land for the common man, क्या ज़मीन ख़त्म हो जाएगी क्या? नहीं, ज़मीन कोई ख़त्म नहीं होने वाली है, बस ज़मीन की जो, अ, एग्रीकल्चर के लिए यूजफुलनेस है वो कम हो जाएगी। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। Lack of water for consumption cultivation, बिल्कुल सही बात है। देखिए यहाँ पर हम लोगों ने इनफैक्ट देखा भी, ब्राउन अर्थ हो जाएगी यानी डेजर्ट बन जाएगा, बेयर ऑफ वेजिटेशन हो जाएगी without any water in the spring and except in the rainy days, यानी कि लैक ऑफ वाटर भी हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारा पहला स्टेटमेंट और तीसरा स्टेटमेंट केवल यही सही बैठ पा रहा है, इसलिए आंसर आपका हो जाएगा सी, ये हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर।
कुछ समझ में आया क्या बातें हैं? तो ये हम लोगों ने कर लिया हमारा कितने पैसेज हम लोगों ने कर लिया, हमारे दो पैसेज हम लोगों ने कर लिए। आगे अगर आप देखेंगे तो पैसेज पर अगर हम लोग आए सो अगेन हमारे पास में चार और दो और पैसेज दिए गए हैं जिसके चार क्वेश्चन और हैं। अब वापस से वही चीज़ करेंगे, स्टेप नंबर वन पे आइए। स्टेप नंबर वन का मतलब है कि क्वेश्चन को पढ़िए। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, which one of the following statement best reflect the message of the author of the passage. पहला क्वेश्चन है कि आपको बताना है कि मैसेज क्या निकल करके आ रहा है, ठीक है, ऑथर का मैसेज यानी कि इसका कंक्लूजन क्या होगा। तो पहला जो क्वेश्चन है वो है कंक्लूजन को लेकर के। चलिए आगे क्या है, आगे इस वाले क्वेश्चन में नहीं बोला गया, बस यहाँ पर आपको कंक्लूजन कंक्लूजन बताना है। चलिए फिर पढ़ लेते हैं फटाफट कि कंक्लूजन क्या है, छोटा ही पैराग्राफ है, ज़्यादा नहीं है। अब देखिए, जो क्वेश्चन आपको सिविल्स में हमारे पूरे पेपर के दौरान में जो क्वेश्चन छोटा लगे समझिएगा वही सबसे खतरनाक क्वेश्चन है। ये बहुत कॉमन सी बात होती है। और जो बड़ा लिखा हुआ है मान के चलिएगा वो बहुत ही आसान क्वेश्चन होगा। तो ये छोटी सी बात होती है। अब जरा यहाँ पर फिर से स्टेटमेंट को जरा पढ़ना शुरू करते हैं, पैसेज को पढ़ना शुरू करते हैं। पैसेज हमारा ये बोलता है, in simple matters like shoe making we think only a specially trained person will serve our purpose. यहाँ से हो सकता है कि कुछ स्किल के बारे में बातें हो रही होंगी, क्योंकि यहाँ पर स्पेशली ट्रेंड पर्सन के बारे में कुछ कुछ बातें चल रही हैं, तो there must be something about skilled, ठीक है, स्किल के बारे में बात हो रही होगी। But in politics, <clears throat> but in politics we presume that everyone who knows how to get vote knows how to administer a state. अब यहाँ पर देखिए, हो सकता है स्किल के बारे में नहीं बातें हो रही है, यहाँ पर कहीं ना कहीं जो होता है एक, अ, इंडियन पर्सपेक्टिव में बोला जा रहा है कि क्या हम अज्यूम कर लेते हैं, तो कहीं ना कहीं एक ओवर एक्सपेक्टेशन की बातें भी हो सकती हैं। When we are ill we call for a trained physician. हम लोग कहीं ना कहीं जो होता है ट्रेंड फिजिशियन यानी स्किल्ड मेडिकल ऑफिसर को बुलाते हैं, जिसकी degree is a guarantee of specific preparation and technical competence, जिसके पास में टेक्निकल डिग्री होती है और जिसके थ्रू, जिसके डिग्री पर हम उस पर ट्रस्ट कर पाते हैं। तो कहीं ना कहीं एक ट्रस्ट वाला भी यहाँ पर मैटर निकल करके आ सकता है। तो यहाँ पर ट्रस्ट हो सकती है, यहाँ पर स्किल हो सकती है, ठीक है, या हो सकता है इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में भी बात किया जा रहा हो कि पॉलिटिकल सिस्टम में कैसे किसी को भी हम नेता बना देते हैं। So whose degree is a guarantee of specific preparation and technical competence. We do not ask for the handsomest physician. हम यहाँ पर कोई फिनोटाइप नहीं देखते, हम ये नहीं देखते हैं कि कोई कितना सुंदर है या कोई कैसे है, हम लोग केवल देखते हैं कि आखिर में ये कैसे, मतलब कितना इसकी डिग्री है। और द मोस्ट इलोक्वेंट वन, यानी हम लोग ये देखते हैं केवल और केवल कि आखिर में चार्मिंग पर्सनालिटी नहीं देखते हैं, देखते हैं कि आखिर में डिग्री कैसी है, उसकी कंपिटेंस कितनी है, उसके अंदर स्किल कैसी है। Well then, when the whole state is ill, should we not look for the service and guidance of the wisest and the best one? यानी कि यहाँ पर बातें चल रही हैं कुछ पॉलिटिकल सिस्टम को लेकर के कि हमें अपने पॉलिटिकल सिस्टम में हमें वापस से रिफॉर्म करने की ज़रूरत है और कहीं ना कहीं हमें एक सही बंदा ले आने की ज़रूरत है जो कि कोई माफिया टाइप ना हो या फिर कैसे वोट बस बटोरना है वो ना हो करके, बल्कि कंट्री की तरफ भी सोचे। कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी का जो रियल मीनिंग है वो निकल करके आना चाहिए। तो ये कुछ बन पा रहा है कि हाँ ठीक है, this should be the main thing. अब यहां पर जरा पढ़ना शुरू करिए। We assume that in a democracy any politician is qualified to administer a state. यहां पर बोला जा रहा है कि जो डेमोक्रेसी है उसमें किसी भी पॉलिटिशियन को एक स्टेट एडमिनिस्टर करने के लिए दे दिया जाता है। ऐसा तो है नहीं, एडमिनिस्टर करने को तो नहीं दिया जाता है, मतलब ठीक है, it is qualified, no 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 no, this is not qualified you would say, ठीक है। ये केवल हम लोग यहां पर देखिए ये बोला जा रहा है कि जो भी केवल वोट लेने जानना चाहता है उसको एडमिनिस्टर कर सकता है। तो ये कंक्लूजन तो नहीं है, ये तो बस स्टेटमेंट बोल दिया गया है। तो ये ऐसा कोई कंक्लूजन रिमार्क नहीं दिया जा रहा है, ये तो जस्ट एक तरीके से कटाक्ष मारा जा रहा है, ठीक है। It is like a critique to the, uh, statement you would say. Politician should be selected from those trained in administration. अब देखिए ये भी बात नहीं कह रहा है, ये बस कह रहा है कि हमें केवल और केवल देख करके नहीं वोट कर देना चाहिए, हमें कॉम्पिटेंट बंदे को बोलना चाहिए। So we need to devise a method of barring incompetence from the public office. ये बात बिल्कुल हो सकती है कि हम पब्लिक ऑफिस से जो भी इनकम्पिटेंट पर्सन है उसको हम हटा दें, तो ये भी एक पॉइंट हो सकता है। आगे बोला जा रहा है कि ठीक है चलिए, as voters select their administrator the eligibility of politicians to administer a state can not be questioned. अब ये तो देखिए कहीं से भी नहीं सही बैठ रहा है कि जो वोटर्स होते हैं they select their administrator, the eligibility of politician to administer state can not be question. ये कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछ सकता, ये सब चीज़ें तो कहीं से भी सही नहीं है। अब यहाँ पर हमारा कहानी बैठ रहा है, पहला स्टेटमेंट नहीं हो सकता है, लास्ट स्टेटमेंट नहीं हो सकता है, कहीं ना कहीं बी और जो सी है उसमें हमें वापस से पढ़ने की ज़रूरत है। बोला जा रहा है कि politician should be selected from those trained in administration. अगर जो बंदा ट्रेंड इन एडमिनिस्ट्रेशन होगा, जिसको जानकारी होगी, जिसको स्किल होगी, वो एक अच्छे से देश चला सकेगा। केवल और केवल वोट मांग लेने से मात्र चीज़ें नहीं चलेंगी। और बात ये लॉजिकल भी है और ये बात सही भी लग रही है। दूसरा है we need to devise a method of barring incompetence from the public office. अब देखिए ये हम नहीं कह सकते हैं कि जो बंदा जहां पर पहुंच गया उसको वहां से हम हटाना शुरू कर देंगे और पब्लिक ऑफिस को सही करना शुरू कर देंगे, ऐसा भी कहीं पर बातें नहीं लिखी हैं।
बस यहाँ पर जो बोला जा रहा है वो ये बोला जा रहा है कि हम उन बंदों को, जैसे डॉक्टर के बारे में बोला गया था कि हम उस डॉक्टर को लेकर के आते हैं जो ज़्यादा डिग्री वाइज कंपीटेंट होता है, तो कहीं ना कहीं एक ट्रेंड पर्सन को ही हम लेकर के आ रहे हैं और बीमारी वगैरह जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करवा रहे हैं। तो सेम वैसे ही हमें पॉलिटिशियन को भी वैसा ही सेलेक्ट करना चाहिए जो कि ट्रेंड हो, एडमिनिस्ट्रेशन में ट्रेंड होना चाहिए। तो इट शुड बी, ये देखिए शुड भी लिखा हुआ है, ऐसा होना चाहिए। और ये बात समझ में आ रही है कि हाँ ठीक है, दिस मस्ट बी आंसर, यही आंसर आपका होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक मतलब एक पर्सपेक्टिव बताया जा रहा है कि ऐसा होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए नॉर्मली क्या होता है, आप जरा एक और यहाँ पर कैच है उसको समझिएगा। नॉर्मली ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं जहाँ पर आपको कंक्लूजन डिराइव करना होता है, जिसमें एक पॉजिटिव नोट दिया जाता है, उसमें लैंग्वेज में आपको या तो मे भी मिलेगा या शुड भी मिलेगा, मतलब कुल मिलाकर के एक अथॉरिटेरियन लैंग्वेज नहीं मिलेगी आपको, यहाँ पर एक रिकमेंडेशन टाइप का लैंग्वेज मिलना चाहिए। अब देखिए पहले वाले स्टेटमेंट को जरा पढ़िए, यहाँ पर बोला है we assume that in a democracy any politician is qualified administer. ये एक तरीके से आपको अथॉरिटेरियन लग रहा है कि हाँ ठीक है यही चीज होनी चाहिए, ऐसा बोला जा रहा है। सेकेंड स्टेटमेंट में तो चलिए यहाँ पर शुड भी बोला गया है, यानी रिकमेंडेशन टाइप का लग रहा है, तो ये आंसर हो सकता है। तीसरा स्टेटमेंट बोला है वी नीड टू, हमें ये करना पड़ेगा, devise a method of bearing, ये भी कहीं ना कहीं एक अथॉरिटेरियन टाइप का स्टेटमेंट हो गया कि हमें ये करना पड़ेगा, we need to take action. Last है कि as voter select their administrator the eligibility of politician to administer state can not be question, ये भी एक अथॉरिटेरियन टाइप का ही हो गया, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं हुआ। तो देखिए ऐसे भी आप आंसर को निकाल सकते हैं। Whenever you are getting a conclusion type का क्वेश्चन, तो वहाँ पर आप आंसर में ढूंढिए कौन सी रिकमेंडेशन टाइप की लैंग्वेज लिखी हुई है। तो language which is based on a recommendation या रिकमेंडेटरी लाइन टाइप का होगा, वही आपका मेन आंसर होगा। क्या बात समझ में आई? तो ये भी एक छोटा सा कैच है और इसी कैच के बेसिस पर you can answer the passages, ठीक है। Now coming to the next part, part, जो हमारा पैसेज नंबर टू है, अगेन हम अपने स्टेप नंबर वन पे जाएँगे और पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे और उसका कीवर्ड ढूंढेंगे। चलिए क्वेश्चन है why is the methodology adopted in India to count the poor debatable, यानी कि कुछ बातें हो रही है, पुअर की बातें हैं, डिबेटेबल, पुअर को काउंट करने की यानी बीपीएल लाइन वगैरह जो निकाला जाता है वो अपने आप में क्वेश्चनेबल क्यों है, ये पहला स्टेटमेंट है। सेकेंड स्टेटमेंट है why is income poverty only one measure of counting the, अच्छा यहाँ पर है पॉवर्टी को नापने के लिए केवल इनकम ही क्यों एकमात्र मेजर लेकर के चलते हैं, ये हो गया कीवर्ड। फिर है what does the author mean by poverty of a life, कहीं ना कहीं ये पॉवर्टी ऑफ ए लाइफ में यहाँ पर मतलब क्या है इसके बारे में बताना है कि पॉवर्टी ऑफ ए लाइफ का मतलब क्या यहाँ पर निकल करके आ रहा है। आई थिंक यही हमारा क्वेश्चन है पैसेजेस को लेकर के।
अब देखिए तीन क्वेश्चन थे, तीनों को आप रिटेन किए। पहले में बोला गया है कि आखिर में इनकम के अलावा या फिर ऐसे बोल सकते हैं पुअर को काउंट करने का क्या तरीका है। तो पुअर को काउंट करने का तरीका क्या बोला गया है, पहला है। दूसरा क्वेश्चन क्या था बताइए, रिकॉल करिए। यही है रिटेंशन करना कि जितना अच्छा रिटेन किए रहेंगे उतना कम समय लगेगा। हमारा चैलेंज ये नहीं है कि क्वेश्चन का आंसर निकालना है, चैलेंज होता है CSAT के पेपर में कि विद इन टाइम आपको आंसर निकालना है। तो पहला क्वेश्चन हम लोगों ने देख रखा था कि यहाँ पर मेथोडोलॉजी कौन सी है। दूसरा बोला गया था कि एकमात्र इनकम से ही क्यों हम लोग पॉवर्टी का लेवल निकालते हैं। और तीसरा था कि पॉवर्टी इन अ लाइन इस तरीके से कुछ जो है स्टेटमेंट बोला गया था, उसका मतलब समझाना था, उसको हम लोग देखेंगे कि क्या मतलब है। अब देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट लंबा चौड़ा लिखा गया है, यानी कि आंसर, यानी ये पैसेज तो आसान है। तो अब जरा पढ़ना शुरू करते हैं और इसके आंसर को फिर निकालेंगे। कीवर्ड्स तो आपको ध्यान में आ ही गए हैं, चाहे तो आप ऊपर लिख भी सकते हैं कि पहला वाला क्या है, मेथोडोलॉजी को लेकर के क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो मेथोडोलॉजी के बारे में होगा। दूसरा, केवल इनकम क्यों है, तो इनकम को लेकर के बातें हो रही है, इनकम एज पैरामीटर हो गया। और तीसरा वाला है, कोई एक स्टेटमेंट था, उस स्टेटमेंट का मतलब निकालना है, इनकम इन ए लाइफ करके था, वो आपको स्टेटमेंट का मतलब निकालना है, यानी कि मीनिंग आपको यहाँ पर बताना है। चलिए, पॉवर्टी लाइन ये हमारा कीवर्ड है, is a quite unsatisfactory when it comes to grasping the extent of poverty in India. ठीक है, मतलब ये बोला रहा है कि पॉवर्टी लाइन जो होती है, जो इंडिया में पॉवर्टी को एक्सटेंट को दिखा रही है, वो अपने आप में अनसेटिस्फैक्ट्री है। It is not only because of extreme narrow definition of who is poor, यानी कि मेथोडोलॉजी जो ली गई है वो ली गई है हु इज पुअर, यही बस देखना है कि हु इज पुअर, यह हमारा मेन कंटेक्स्ट बन गया हमारे पॉवर्टी के लेवल को लेकर के। एंड द डिबेटेबल मेथोडोलॉजी, अब हमारी जो मेथोडोलॉजी है वो अपने आप में डिबेटेबल है, use to count the poor but also because of more fundamental assumption. इसके अलावा हमारे पास में कुछ फंडामेंटल क्वेश्चंस भी बन जाते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं। वन सेकेंड रुकिए। ओके, तो यहाँ पर बातें थी debatable methodology use to count the poor but also because of more fundamental assumption, यानी कि यहाँ पर जो मेथोडोलॉजी में हम अजम्पशन ले रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ है। इट एक्सक्लूसिवली रिलाइज, यानी कि जो मेथोडोलॉजी है वो किस पर डिपेंडेंट है, it is the on the notion of poverty as insufficient income और इनसफिशियंट परचेजिंग पावर। दो बातें ली गई हैं, इनसफिशियंट इनकम और insufficient purchasing power. One can better categorize it by calling it income poverty, या हम इनकम पॉवर्टी बोल सकते हैं। If poverty is unsustainably Unsustainably, okay, if poverty is ultimately about deprivation affecting human well-being, then income poverty is only one aspect of it. अगर हम ह्यूमन के वेलबींग को देखते हैं तो उसमें से इनकम पॉवर्टी एक ही एस्पेक्ट बन पा रहा है। पॉवर्टी ऑफ ए लाइफ, ये ध्यान आ रहा होगा, ये क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा गया है कि इसका मतलब क्या है। तो poverty of a life in our view lies not merely in the impoverished state in which the person actually live, but also in the lack of real opportunity given by social constraint as well as personal circumstances to choose other type of living. यानी कि यहाँ से ये बात समझ में आ गई कि गरीबी का मतलब केवल ये नहीं होता है कि उसको उसकी इनकम कम हो जाए या उसको अपॉर्चुनिटी ना मिल पाए, बल्कि ये भी होना चाहिए कि समाज में जहाँ पर वो रह रहा है अगर उसको वो प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रहे हैं, अवसर नहीं मिल रहे हैं, या उसके जो पर्सनल सर्कमस्टेंसेज है यानी गरीबी होना या रिसोर्स की अवेलेबिलिटी ना हो पाना, अगर ये सारी बातों को हम देखें तब जा कर के हम बोलेंगे कि वो पॉवर्टी ऑफ अ लाइफ हो गई, वो ज़िंदगी की गरीबी हो गई। जैसे बोला जाता है ना कि आदमी पैसे तो, तो अमीर है लेकिन दिल से बड़ा गरीब था, तो यही बात है कि गरीबी अपने आप में बहुत सारे चीज़ों को एक साथ लेकर के चलती है। So even the relevance of low income, meagre possessions and other aspects of what are standardly seen as economic poverty relate ultimately to their role in curtailing capabilities, their role in severely restricting the choices people have to lead variable and valued life. नीचे वाले में तो कुछ खास ऐसा खाली मतलब नहीं है। अब हमारा स्टेटमेंट, हमारा जो क्वेश्चन था, एक तो था कि जो मेथोडोलॉजी ली जा रही है, देखिएगा why is the methodology adopted in India to count the poor debatable. Debatable क्यों थी? क्योंकि डिबेटेबल में देखिए एक बात बोला गया है कि इनसफिशियंट इनकम और इनसफिशियंट परचेजिंग पावर पर ही केवल और केवल ये डिपेंडेंट है, इस वजह से ये डिबेटेबल है। तो अब जरा ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन को देखिए, क्या बोला जा रहा है कि there is some confusion regarding what should constitute the poverty line. अब व्हाट शुड में ऐसा तो कुछ है नहीं, यहाँ पर तो सीधे तौर पे बोला गया है कि हम परचेजिंग पावर को ले सकते हैं या फिर इनकम ले सकते हैं। तो परचेजिंग पावर और इनकम यही दो बातें बोली गई हैं, तो यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, तो पहला स्टेटमेंट तो रॉन्ग हो गया। दूसरा है there are wide diversity in the condition of rural and urban poor. क्या कहीं पर भी पैसेज में पढ़ते हुए मैंने रूरल या अर्बन बोला था क्या? नहीं, स्टेटमेंट काट दीजिए। There is no uniform global standard for measuring income poverty. तो ग्लोबल नहीं है तो उससे क्या करना है, हर एक इंडियन की अपनी बातें होती हैं, तो ये भी एक स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। लास्ट स्टेटमेंट हो गया कि it is based on the proposition of poverty as meagre income and buying capacity. देखिए बाइंग कैपेसिटी का मतलब हो गया परचेजिंग पावर, ये बन गया हमारा परचेजिंग पावर, और फिर दूसरा हो गया हमारा इनकम को लेकर के। क्या यही स्टेटमेंट भी लिखा गया था? तो आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर का ये answer, this one is the correct option. तो ये आपका हो जाएगा आंसर यहाँ पर। दूसरे वाले पार्ट पे आ जाइए। दूसरा वाला क्वेश्चन क्या बोलता है, income poverty only, income poverty only one measure of counting the poor.
अब यहाँ पर देखिए, income poverty, why is income poverty only one measure of counting the poor? क्यों ऐसा है? क्योंकि it talks of only one kind of deprivation ignoring other, बाकी सब चीज़ों को इग्नोर करता है। और बात सही भी थी, क्योंकि हम लोग ये देखे थे सोशल अपॉर्चुनिटी को यहाँ पर मिस किया गया था, तो सोशल अपॉर्चुनिटी की बात है। इसके अलावा जो इसकी पर्सनल कंस्ट्रेंट है, तो इसकी पर्सनल कंस्ट्रेंट को भी हमें साथ लेकर के चलना चाहिए। तो ये सब भी कहीं ना कहीं जो होता है रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी, तो बात तो सही लग रही है। दूसरा स्टेटमेंट पढ़िए, other deprivation in a human life have nothing to do with the lack of purchasing power. ये बड़ा ही एक्सट्रीम स्टेटमेंट है देखिए, और ऐसे स्टेटमेंट नॉर्मली आपको रॉन्ग देखने को मिलेंगे। खैर पढ़ करके भी समझ में आ रहा है कि बाकी के जो डिप्रिवेशन होते हैं वो ज़िंदगी में परचेजिंग पावर से कोई मतलब नहीं होता है। ऐसे कैसे नहीं होता है? समाज में जो कास्ट सिस्टम है, अब ये बताइए उसके पास में पैसा होने के बावजूद क्या वो कास्ट सिस्टम में रहते हुए, सोशल एलिमेंट को में रहते हुए क्या वो परचेजिंग कर सकता है? नहीं, because that person does not have the, uh, opportunity to avail those benefits. फिर है income poverty is not a permanent condition, it changes from time to time. बात ये भी ठीक है, लेकिन ये बात सही है, स्टेटमेंट इज गुड, लेकिन जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका आंसर नहीं निकल करके आ रहा है कि ये why is income poverty only one measure, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। Income poverty restrict human choices only a point of time, ये भी स्टेटमेंट देखिए कहीं पर लिखा हुआ नहीं था, तो आंसर यहाँ पर जो मोस्ट करेक्ट बैठ रहा है वो आपका बैठ रहा है A only, this one is the correct statement. आपको आंसर जो निकालना था वो पैसेज को पढ़ करके निकालना था, और after reading the passage you will get this one is the appropriate, most appropriate answer यही आपको देखने को मिल रहा है। लास्ट है what does the author mean by poverty of life. Poverty of life का मतलब यहाँ पर देखिए जहां जहां पर लिखा होगा सोशल कंस्ट्रेंट के बारे में या फिर लिखा होगा कहीं पर आपका पर्सनल कंस्ट्रेंट के बारे में, तो वही आपका आंसर होना चाहिए। बाकी अब देखते हैं स्टेटमेंट पढ़ के। All deprivation, this is all deprivation in a human life which stem not only from lack of income but lack of real opportunity. देखिए कुछ ना कुछ रियल, रियल क्या है? रियल का मतलब है जो सोशल कंस्ट्रेंट और पर्सनल कंस्ट्रेंट के कारण से निकल करके आ रही है, तो बात समझ में आ रही है। Impoverished state of poor people, देखिए अगेन रूरल अर्बन के बारे में कोई कहानी नहीं बोली गई थी। Missed opportunity in diverse personal circumstances, बात सही है, मिस्ड अपॉर्चुनिटी है, लेकिन पर्सनल में ही नहीं केवल और केवल, बल्कि सोशल भी होना चाहिए था यहाँ पर, तो ये अधूरा statement, wrong statement. Material as well as non material deprivation in human life which restrict human choice permanently, ये भी एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। तो यहाँ पर आंसर जो आपको मिल रहा है this one is the A option, A option most accurate answer यहाँ पर बना, this is most appropriate answer. तो कुल मिलाकर के यहाँ पर जो आपको सीखने को मिला वो यही है कि स्टेप वन में सबसे पहले आप क्वेश्चन के जो कीवर्ड्स हैं उनको आइडेंटिफाई करिए, स्टेप नंबर टू में कॉम्प्रीहेंशन यानी पैसेज को पढ़िए और कीवर्ड्स को हाईलाइट करिए। स्टेप नंबर थ्री में फिर वापस से आप इसको पढ़िए और देखिए यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें लिखी गई हैं and answer the most appropriate option. तो ये आप इस तरीके से अपने जो कॉम्प्रीहेंशन बेस्ड क्वेश्चन है उनको अटेम्प्ट कर सकते हैं। खैर हमारे पास में और भी क्वेश्चंस है, but I think now you have to practice first. पहले आप लोग प्रैक्टिस करिएगा with the, uh, with the questions जो पास्ट ईयर में पूछे गए हैं, और फिर इसी तरीके से करिएगा, स्टेप वाइज में करिएगा, कोई लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, आसानी से और बहुत आराम से अटेम्प्ट करिएगा। बाकी के जो क्वेश्चंस होंगे उनको हम लोग अपने नेक्स्ट सेशन पर डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल कुछ पार्ट हम लोग रीजनिंग के डिस्कस कर लिए और एक कॉम्प्रीहेंशन का बड़ा सेगमेंट हम लोगों ने डिस्कस किया है। नेक्स्ट पार्ट पर हम लोग, अ, एक दिन कॉम्प्रीहेंशन को ही डिवोट करेंगे और बाकी के जो कॉम्प्रीहेंशंस हैं, बाकी के जो पैसेजेस हैं उसको कर लेंगे और फिर बाकी मैथमेटिकल जो क्वेश्चंस हैं उन पर भी चले जाएंगे। तो फिलहाल यहाँ पर स्टॉप करेंगे। जो डाउट रहेगा वो आप लोग Telegram में पूछ लीजिएगा। हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, thank you so much, bye bye.